तो मैं दो तरीके बताऊंगा आपको जिससे कि आप मीटिंग स्टार्ट कर सकते हैं एक तो आप यहां से अपने zoom.us पे जाके अकाउंट में लॉग इन करें जो हमने लास्ट वीडियो में पनाया था तो वो यूजर इडी यूज़ करके और फिर आप यहां से कर सकते हैं host a meeting with video on या आप यह कर सकते हैं कि आप zoom client को launch करें अपने laptop पे या macbook पे और उसमें sign in करें तो आपने जो account बनाया था उससे login करें जो आप इसमें login करेंगे तो आपको यह screen दिखेगी आप इसमें simply click करिये new meeting using your personal meeting id and that's it इसमें आप इसको copy कर लीजिए copy invitation and then start so यह हमारी जब आप इसको start करेंगे तो यह आप से पहला question पूछेगा join with computer audio यह हमको option choose करना है इसमें आप test इसमें आप check करना चाहते है कि आपका microphone और speaker काम कर रहा है की नहीं कर रहा है तो इसमें यह एक option है नाम add होता जाएगा तो यहां देख रहे हैं कि एक student हमारे join हो चुके हैं अभी हमारा camera off है तो camera on करने के लिए आप यह start video पे click करिए और यह camera हमारा on हो चुका है तो इसमें आप अपने वीडियो को यह हाइट करना चाहते है तो आप यह हाइट self view क्लिक कर सकते हैं यह आप इसको prominent रखना चाहते है तो आप पिन कर दीजिए यह आप इसको पिन वीडियो कर देंगे तो आप का video prominent screen पर दिखेगा अपना microphone unmute करके आप से बात कर सकते हैं और यह आप चाहते हैं कि वह mute पर रहे तो आप सब को mute all कर सकते हैं यहां से To share information आपके पास दो तीन option है पहला option है कि आप whiteboard use करें तो यह आप whiteboard use कर रहे हैं तो आप share में जाएं यहां पर whiteboard पर click करें and share तो यह whiteboard application Zoom की है वो open हो जाएगी अपने हिंदी teaching के हिसाब से draw option एक अच्छा option है यह आपको पास touch screen laptop है तो तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि आप इसमें easily यह चीज़े टाइप कर सकते हैं नहीं तो आप mouse से भी इसको try कर सकते हैं जैसे कि मैं यह try कर रहा हूं और यही same चीज़ अभी सारे students के screen पर देख रही होगी तो एक तो यह option हो गया दूसरा option जो है आप अभी इदिया इदिया बुक से पढ़ा रहे हैं तो आप simply अपनी book लीजिए और इसको camera के सामने करिए और basically आप उसमें जो भी page आप कर रहे हैं वो इसको camera से दिखा के आप पढ़ा सकते हैं तीसरा option जो आप यूज कर सकते हैं वो है इदिया आपने pdf file बना रखी है या word file बना रखी है और आपको उसको share करना है तो आप पहले उसको open कर लीजिए जैसे कि यहां पर यह मैंने open की हुई है एक pdf file जो कि मैं share करना चाहता हूं लोगों के साथ तो मैं इसको basically वापे से share option पर जाओंगा इन इसमें मुझे जो file मैं open की थी और देख रही है कि यह वाली file मैं को share करनी थी and then I will share this तो आप देख सकते हैं कि यह file अभी सभी लोगों को visible है यदि मैं चाहूं तो इस पर मैं annotate कर सकता हूं तो जो भी आपने word document खोला यदि आपको उसमें किसी चीज़ को highlight करना है तो आप उसको use करके आप बोले कि देखिए वाली line पर आपको ध्यान देना है तो इस तरह से उसको underline कर सकते हैं यहां पर कुछ लिखना है तो वह भी कर सकते हैं तो यह सब चीज़े इसमें possible है तो इस तरह से आप share कर सकते हैं यदि आपको किसी student से कोई question पूछना है तो आप उसको unmute कर सकते हैं यदि आपने students को बोला है कि जो मैंने आपको dictate किया था वो आपने कैसे लिखा है वो दिखाए तो students उसको जो उनने paper पे लिखा है उसको अपने camera के सामने आपको दिखा सकते हैं तो यह है तरीके आपको इसकी stop sharing करने है तो आप अपको stop sharing करने हैं तो आप just click करिए stop share and then sharing will end तो आप देख सकते हमारा पास तीन students अभी यहां पे इस session में हैं और आप किसी भी student को unmute करके आप उसे question पूछ सकते हैं आपको meeting खतम करने के लिए simple इस link पे click करना है और उससे आपकी meeting खतम हो जाएगी यह chat option आप यूज कर सकते हैं तो आपको किसी student को message भीजना है या सब को message एक साथ भीजना है और आपको some reason किसी का audio काम नहीं कर रहा है या सुननी पा रहे हैं तो आप उसको chat option यूज कर सकते हैं या student chat option यूज करके message भीज सकते हैं इस meeting को end करने के लिए इस मैंने click किया end meeting, end meeting for all आप देख सकते हैं हमारी meeting में और भी लोग join हो चुके है तो आप एक स्टुदेंट आप जूइन किया है तो वेल्कम उस स्टुदेंट उमेज जी हाँ Amin चींची एक प्राषना मेरा तो सबी स्टुजेंट्स अब आइसे वीडियो जो है तरन आप सकते हैं और क्वेशन को सकते हैं जी हाँ कि यहां बिलकुल बस मेरा एक सजेशन है सभी के लिए कि यदि आप अधर टीचर होस्ट इवन इस्टुटेंट्स इडि वो हैटफोन यूज करें तो उससे क्वालिटी अच्छी आएगी और लोगों को एको भी सुनाई नहीं देगा तो बस इसके साथ ये मीटिंग खतम हम करते हैं उसके लिए एंड मीटिंग पर क्लिक करिए एंड मीटिंग फर आल यह हम 40 मिनट वाले सेशन कर रहे हैं तो लैसे हमारा 40 मिनट खतम हो रहा है तो हम यहां पर इसको एंड मीटिंग करेंगे और फिर सेम लिंक जो हमने भेज आत पहले को हम सभी student को बोलेंगे कि दुबारा उसी link पे क्लिक करें ताकि next meeting start next 40-minute की meeting start ho सके तो अब जैसी मैं end meeting for all कर और करूंगा यहां पर यह meeting खता हो जाएगी और आप सभी students को बोलिए कि फिर सी लिंक पे क्लिक करें तो students, मैं इस meeting को end कर रहा हूँ, आप फिर से उस link पर click करके meeting दोवार जॉइन करें. तो यह meeting जो थी वो खतम हो चाहिए, अब मैं इस फिर से same meeting start करना हूँ. तो उसके लिए फिर से उस पर click किया हमने, और join with computer and audio, same thing विछ हमने जो की थी. और अब हम students का wait कर रहे हैं, जो की जैसे-जैसे join करेंगे, वो वापसे यहाँ पर आपको लिखेंगे. है सट? तो आप यह देख सकते हैं कि students ने दुबारा same link पर click करके meeting join करना चालू कर दिया है. तो आप अब next 40 minute sessions में कर सकते हैं. मैं अब इस meeting को यहाँ पर खतम करने के लिए same, आप end meeting पर click करिए और end meeting for all.